भारत के मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियाँ थीं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा आठ थी। और वर्तमान में कितनी अनुसूचियाँ हैं? तो वर्तमान में है बारह अनुसूचियाँ। और आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो ये भाषाओं से संबंधित है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है, यह कथन किसका है? दोस्तों इस तरह के प्रश्न भी अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो ये कथन है के सी वेयर का, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, तो यहाँ पर दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट ये दिया हुआ है कि भारतीय संविधान अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा दोस्तों बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है और सीधे सीधे प्रश्न आपको परीक्षा में दिखाई देगा अगर आया तो। उद्देशिका में सम्मिलित सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय के तत्व किससे संबंधित हैं? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, ये है 1917 की रूसी क्रांति से, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के तत्व दोस्तों ये 1917 की रूसी क्रांति से सम्मिलित हैं, जो उद्देशिका में सम्मिलित है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न है, दो पृथक केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में जम्मू कश्मीर का विभाजन कब हुआ? उसके बाद दोस्तों लद्दाख और जम्मू कश्मीर बनाया गया। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा 31 अक्टूबर 2019 को ये किया गया था। तो ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों ये दोनों के दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, वर्तमान में दोस्तों 28 राज्य हैं और 8 जो हैं ये हैं केंद्र शासित प्रदेश। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न है, कई बार दोस्तों ये प्रश्न पूछा जाता है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है? बहुत ज्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण है, कई बार ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो अनुच्छेद 17 आपको याद रखना है, अस्पृश्यता का अंत दोस्तों अनुच्छेद 17 में है। संविधान में अस्पृश्यता परिभाषित नहीं है। अस्पृश्यता निवारण अधिनियम दोस्तों ये कब का है अगर आता है तो 1955 का है। उन्नीस अस्पृश्यता निवारण अधिनियम 1955 के अंतर्गत अस्पृश्यता को बढ़ावा देना एक दंडनीय अपराध है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न दोस्तों, बार बार ये प्रश्न परीक्षाओं में पूछा जाता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मौलिक अधिकारों में से किसे संविधान का आत्मा एवं हृदय कहा है? दोस्तों जबरदस्त प्रश्न है, बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है और बार बार पूछा जाता है। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार को अनुच्छेद 32 को भीमराव अंबेडकर ने मौलिक अधिकारों में से संविधान का आत्मा एवं हृदय की से संज्ञा दी है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा, किसी व्यक्ति को राष्ट्रगान गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है, सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में ऐसा कहा है? तो किसी भी व्यक्ति को दोस्तों राष्ट्रगान गाने के लिए जो है बाध्य नहीं किया जा सकता है। दोस्तों ये था विजय इमैनुअल बनाम केरल राज्य का मामला था, ये 1986 का।
अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न है, राज्यपाल किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, अनुच्छेद 201 में है, तो ये आपको याद रखना है। राज्यपाल अनुच्छेद 201 के तहत राष्ट्रपति के पुनर्विचार के लिए विधेयक को आरक्षित रख सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, अनुच्छेद 245 तथा 246 में है केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्ति का विभाजन, शक्तियों का विभाजन। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है। दोस्तों ये की जाती है प्रतिषेध, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, यह सुझाव किस समिति ने दिया कि राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत राज्य मंत्रिपरिषद के पद धारित करने से संबंधित प्रावधान समाप्त कर दिया जाए? दोस्तों ये था राजमन्नार समिति ने, राजमन्नार समिति ने। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक दैनिक तापांतर किस स्थान पर पाया जाता है? दोस्तों ये पाया जाता है राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। तो बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है, बुर्जिल व बनिहाल दर्रे किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? दोस्तों यह है पीर पंजाल पर्वत श्रेणी में, तो याद रखेगा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है प्रश्न है, बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है। बुर्जिल व बनिहाल दर्रे ये हमारे पीर पंजाल श्रेणी में जो है स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत ने विश्व की सबसे आधुनिक सुनामी चेतावनी प्रणाली कब प्रारंभ की? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, बिल्कुल स्टार लगाइए, आ सकता है प्रश्न। भारत ने विश्व की सबसे आधुनिक सुनामी चेतावनी प्रणाली दोस्तों ये प्रारंभ की थी 2007 में, अक्टूबर 2007 में। वहां पर ऑप्शन होगा 2007, 2005, 2008, 2006। तो फिर दोस्तों देखिए कितना मुश्किल वहां पर हो जाता है ये ऑप्शन। अगला प्रश्न है, माउंट किलिमंजारो किस श्रेणी का ज्वालामुखी है? दोस्तों यह है शांत ज्वालामुखी है माउंट किलिमंजारो। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, उपसौर और अपसौर के बारे में दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ से भी दोस्तों प्रश्न आ जाता है। तो उपसौर और अपसौर दोस्तों दोनों मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं। उपसौर दोस्तों स्थिति जान लेते हैं सबसे पहले, उपसौर की स्थिति, उसके बाद अपसौर की स्थिति। उपसौर के बारे में दोस्तों यह है कि पृथ्वी जब सूर्य से निकटतम दूरी पर होती है तो इसे उपसौर कहते हैं। पृथ्वी जब सूर्य से निकटतम दूरी पर होती है तो उसे उपसौर कहते हैं। ऐसी स्थिति दोस्तों कब होती है? तीन जनवरी को। तो तीन जनवरी दोस्तों अब आने वाला है, तीन जनवरी के दिन ऐसा होगा। और अपसौर दोस्तों, अपसौर में क्या होता है? पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो इसे कहते हैं अपसौर। और ये घटना कब होती है? ये होती है चार जुलाई को, चार जुलाई। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के मध्य सूर्य की परिक्रमा करने वाले आकाशीय पिंडों को क्या कहते हैं दोस्तों? इसे कहते हैं क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रह। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारत का प्रथम अंटार्कटिका शोध केंद्र का नाम क्या है? दोस्तों यह है दक्षिण गंगोत्री। दक्षिण गंगोत्री है वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में दोस्तों इसे स्थापित किया गया था। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर कुछ ये जनजातियों को शोषण से बचाव हेतु कुछ विशेष दोस्तों अधिनियम दिए गए हैं, जो कि दोस्तों सीधे सीधे प्रश्न यहाँ से बनता है। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम दोस्तों बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है सभी के सभी अधिनियम। तो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम दोस्तों ये कब का है? 1955 का है और उन्नीस सौ छिहत्तर में दोस्तों इसमें संशोधन हुआ था। बिल्कुल मोह जवानी आपको याद रखना है। आगे दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है अनुसूचित जाति यानी कि एससी और जनजाति यानी कि एसटी, अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम दोस्तों कब अस्तित्व में आया था? तो उन्नीस सौ नवासी में। तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बिल्कुल दोस्तों छपने वाला प्रश्न है, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण है। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम दोस्तों कब? 1948 में, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बिल्कुल छपेगा एग्जाम में। अगला प्रश्न है, बंधित श्रम पद्धति उत्पादन अधिनियम दोस्तों ये कब का है? ये है बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम दोस्तों ये कब का है? उन्नीस सौ छिहत्तर का। और बाल श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम दोस्तों बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, यह है दोस्तों उन्नीस सौ छियासी का। दोस्तों बिल्कुल आपको याद रखना है, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कई बार आ चुका है, बंधुआ मजदूरी वाला ये भी आ चुका है, और बाल श्रम वाला दोस्तों ये भी आ चुका है, सिविल अधिकार आ सकता है, अनुसूचित जाति जनजाति दोस्तों ये भी आ सकता है उन्नीस सौ नवासी का। आगे बढ़ते हैं, गुप्त काल में किस बंदरगाह से दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों को जहाज रवाना होते थे? दोस्तों ये ताम्रलिप्ति। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, किस चीनी यात्री ने गुप्त काल में भारत की दशा का वर्णन किया है? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ये क्या है? फाह्यान ने। चीनी यात्री ने, किस चीनी यात्री ने गुप्त काल में भारत की दशा का वर्णन किया था दोस्तों? ये क्या था? फाह्यान ने। अगला प्रश्न है, मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य दोस्तों कौन सा था? ये था दोस्तों सात, सातवाहन, सातवाहन वंश। अगला प्रश्न है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? दोस्तों ये क्या था? कण्व वंश ने। अगला प्रश्न है, कनिष्क को चीनी जनरल ने पराजित किया था। कनिष्क दोस्तों एक महान कुषाण शासक था। कनिष्क को किस चीनी जनरल ने पराजित किया था? पानचाऊ, पानचाऊ। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त के नवरत्न में से कौन फलित ज्योतिष से संबंधित था? दोस्तों ये था क्षपणक। अगला प्रश्न है, शुद्ध अद्वैतवाद का प्रतिपादन किसने किया था? दोस्तों ये क्या था? वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य दोस्तों कौन? सूरदास के गुरु थे, ये भी आपको याद रखना है। यहाँ पर दोस्तों शुद्ध अद्वैतवाद है, अगर दोस्तों सिर्फ अद्वैतवाद आए तब तो, तब दोस्तों आप करेंगे शंकराचार्य। अगला प्रश्न है, दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपनी आत्मकथा लिखी, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपनी आत्मकथा लिखी दोस्तों ये है फिरोज शाह तुगलक, ये आपको याद रखना है। और फिरोज शाह तुगलक से दोस्तों मिलने कौन गया था? गरुड़ ज्ञानचंद गया था, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने कराया था? दोस्तों अलाई और से अलाउद्दीन खिलजी, तो बिल्कुल आसान है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, रामानुजाचार्य ने किस दर्शन का प्रतिपादन किया जिसमें ज्ञान से अधिक भक्ति को महत्वपूर्ण बताया गया? दोस्तों रामानुजाचार्य ने दोस्तों कौन सा दर्शन, किस दर्शन से संबंधित है? तो इतना याद रखिए, विशिष्ट द्वैतवाद। रामानुजाचार्य विशिष्ट द्वैतवाद, तो इतना ही आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, तराइन का प्रथम एवं द्वितीय युद्ध किनके मध्य लड़ा गया? दोस्तों दोनों युद्ध यहाँ पर दिए हुए हैं। दोस्तों ये लड़े गए थे मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच। तराइन का प्रथम दोस्तों, तराइन का प्रथम एवं द्वितीय दोस्तों ये लड़ गए लड़ गए थे इसके बीच, मोहम्मद गौरी एवं पृथ्वीराज तृतीय के बीच। दोस्तों पहला युद्ध तराइन का कब हुआ था? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आप सभी को आता भी है, रिवीजन दोस्तों यहाँ पर आपको करना है। तो प्रथम युद्ध दोस्तों कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानबे में। मोहम्मद गौरी दोस्तों इसमें हार जाता है पृथ्वीराज चौहान तृतीय से। और दूसरा युद्ध दोस्तों फिर अगले वर्ष होता है ग्यारह सौ बयानबे में, मोहम्मद गौरी दोस्तों इसमें जीत जाता है और दोस्तों इसमें मृत्यु हो जाती है किसकी? पृथ्वीराज तृतीय की। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, प्राचीन तमिल देश में उपजाऊ कृषि भूभाग को क्या कहा जाता था? ये यहाँ पर आपको बताना है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा मरुदम कहा जाता था प्राचीन तमिल देश में उपजाऊ कृषि भूभाग को। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, दक्षिण भारत का प्रसिद्ध तक्कोलम का युद्ध किनके मध्य हुआ था? दोस्तों ये हुआ था चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य, तो ये आपको याद रखना है। दक्षिण भारत का प्रसिद्ध दोस्तों तक्कोलम का युद्ध चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य हुआ था। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, अष्टाध्यायी के रचयिता कौन थे? दोस्तों कई बार आपने पढ़ा है अष्टाध्यायी के रचयिता दोस्तों कौन थे? पाणिनि थे। कुणिंद वंश की जानकारी दोस्तों इस अष्टाध्यायी से मिलती है, उत्तराखंड में ये आपने कई बार पढ़ा है। अगला प्रश्न है, चरक संहिता नामक किस, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? दोस्तों ये है चिकित्सा से, बिल्कुल आसान है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, चालुक्य वंश का सबसे महान शासक किसे माना जाता है? ये यहाँ पर आपको बताना है। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक दोस्तों किसे माना जाता है? पुलकेशन द्वितीय को माना जाता है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, दक्षिण भारत का कौन सा राजवंश अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था? जबरदस्त प्रश्न दोस्तों, बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है, बार बार ये प्रश्न परीक्षाओं में पूछा जाता है। दक्षिण भारत का कौन सा राजवंश अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था? दोस्तों ये था चोल, चोल वंश, चोल वंश। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, मामल्लपुरम में रथ स्मारकों का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? दोस्तों ये कराया था पल्लव वंश के शासकों ने। मामल्लपुरम में, पुरम में रथ स्मारकों का निर्माण दोस्तों ये कराया था पल्लव वंश के शासकों ने। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न है, किस धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त था? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, यह है जैन धर्म। अगला प्रश्न है कोणार्क सूर्य मंदिर। दोस्तों कोणार्क सूर्य मंदिर दोस्तों कहाँ है? ओडिशा में है, ओडिशा में। और इसका निर्माण दोस्तों किन शासकों ने कराया था, ये यहाँ पर आपको बताना है। दोस्तों ये कराया था नरसिंह देव बर्मन ने, नरसिंह देव बर्मन ने दोस्तों कराया था कोणार्क सूर्य मंदिर उड़ीसा का निर्माण। गुज्जर प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की थी, ये दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नागभट्ट प्रथम ने की थी गुज्जर प्रतिहार वंश की। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों दंती दुर्ग ने की थी राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है, कई बार ये प्रश्न परीक्षाओं में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, सेल्यूकस जिसे अलेक्जेंडर द्वारा सिंध एवं अफगानिस्तान का प्रशासक नियुक्त किया गया था, को किस भारतीय राजा ने पराजित किया था? दोस्तों ये किया था सेल्यूकस को दोस्तों किसने पराजित किया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, ये था बिंबिसार था मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, सिकंदर एवं पोरस के, पोरस की सेनाओं के मध्य किस नदी के तट पर युद्ध हुआ था? दोस्तों ये हुआ था झेलम नदी के तट पर सिकंदर एवं पोरस की सेनाओं के मध्य। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, किस शासक को परशुराम का दूसरा अवतार कहा जाता है? दोस्तों ये कहा जाता है महापद्मनंद को। महापद्मनंद को दोस्तों परशुराम का दूसरा अवतार कहा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मित्र मेला संघ की स्थापना किसने की थी? दोस्तों ये की थी बी डी सावरकर ने, विनायक दामोदर सावरकर ने दोस्तों की थी मित्र मेला संघ की स्थापना। अगला प्रश्न है, लखनऊ समझौता 1916 का विरोध किसने किया था? दोस्तों ये किया था मदन मोहन मालवीय ने। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, लखनऊ समझौता 1916 का दोस्तों विरोध किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने किया था। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है, श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना दोस्तों कहाँ की थी? तो ये की थी लंदन में। Indian home rule society London में किसने? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न है, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, वर्ष 1913 में लाला हरदयाल द्वारा गदर आंदोलन का प्रारंभ कहाँ से किया गया? दोस्तों ये किया गया था सैन फ्रांसिस्को यूएसए से। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, वर्ष 1913 में लाला हरदयाल ने गदर आंदोलन दोस्तों कब 1913 में सैन फ्रांसिस्को यूएसए। अगला प्रश्न है, मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों ये क्या था? चिदम्बरम पिल्ले ने, चिदम्बरम पिल्ले। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार को राष्ट्रीय नीति के रूप में किस वर्ष स्वीकृत किया गया? बहुत ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो वर्ष 1905 में किया गया था। ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार को राष्ट्रीय नीति के रूप में स्वीकार दोस्तों वर्ष 1905 में किया गया था, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, स्वदेशी आंदोलन के प्रचार प्रसार के लिए प्रयोग की गई द बंगाली पत्रिका के संपादक कौन थे? दोस्तों ये थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न दोस्तों जबरदस्त प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण दोस्तों इसकी स्थापना कब की गई थी? तो अप्रैल सन 2000 में की गई थी, आपको याद रखना है। बीमा नियामक एवं प्राधिक विकास प्राधिकरण दोस्तों इसकी स्थापना अप्रैल 2000 में। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा किसान क्रेडिट कार्ड बोले तो केसीसी योजना दोस्तों कब शुरू की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ अठानबे निन्यानबे में दोस्तों ये केसीसी योजना जो है शुरू की गई थी। अगला प्रश्न है, वह कर जो क्रेता के लिए प्रत्यक्ष रूप से वस्तुओं के मूल्यों की वृद्धि नहीं करता क्या कहलाता है दोस्तों? ये कहलाता है आयकर, इनकम टैक्स। वह कर जो क्रेता के लिए प्रत्यक्ष रूप से वस्तुओं के मूल्यों की वृद्धि नहीं करता है आयकर दोस्तों कहलाता है। अगला प्रश्न है, central board of direct taxes यानी कि दोस्तों सीबीडीटी का गठन कब किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में दोस्तों ये किया गया था। अगला प्रश्न है, शून्य आधारित बजट जीरो बेस्ड बजट को किस अन्य नाम से दोस्तों जाना जाता है? सूर्यास्त बजट के नाम से दोस्तों जाना जाता है, सनसेट बजट। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, राष्ट्रीय स्तर पर कृषि विपणन सहकारिताओं का शीर्ष संगठन कौन सा दोस्तों? यह नेफेड। कृषि मूल्य आयोग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? दोस्तों ये की गई थी Dantwala, professor M L M Dantwala, तो ये आपको याद रखना। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम आधुनिक बैंकिंग का विकास किस देश में हुआ था? दोस्तों ये हुआ था नीदरलैंड में वर्ष 1609 में। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा, 20 सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? दोस्तों ये किया गया था वर्ष 1975 में 20 सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम का प्रारंभ। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा, जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर कौन सी पंचवर्षीय योजना आधारित थी? बहुत ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये थी दोस्तों सातवीं पंचवर्षीय योजना जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित थी, तो याद रखिएगा।
अगला प्रश्न दोस्तों जबरदस्त प्रश्न है, बन सकता है प्रश्न देखिए 2022-23 दोस्तों बजट से संबंधित है। केंद्रीय बजट 2022-23 में डिजिटल संपत्ति यानी कि क्रिप्टो करेंसी के हस्तांतरण से होने वाली आय पर कितने प्रतिशत कर का प्रावधान किया गया है दोस्तों? यह है तीस प्रतिशत। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के जीवनीकार कौन थे? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ये थे Frank Morris. Frank Morris Jawaharlal Nehru के दोस्तों जीवनीकार थे, आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, गोखले माई पॉलिटिकल गुरु, दोस्तों ये किसकी पुस्तक है? नामक पुस्तक की रचना किसने की? महात्मा गांधी ने। दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी जी के गुरु थे, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। और जो दोस्तों ये गोपाल कृष्ण गोखले हैं, ये पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी के दोस्तों राजनीतिक गुरु थे, ये भी आपको याद रखना है। उत्तराखंड से संबंधित प्रश्न ये भी बन सकता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारत का विभाजन स्वीकार किए जाने के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? दोस्तों बिल्कुल स्टार लगाइए, छपने वाला प्रश्न है, बार बार ये प्रश्न दोस्तों आपको परीक्षा में दिखाई देता है, दिखाई देगा। यह है दोस्तों जे बी कृपलानी, जे बी कृपलानी। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार करके मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कब मनाया गया? दोस्तों ये मनाया गया था 16 अगस्त 1946 को। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। कैबिनेट मिशन को स्वीकार करके मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस दोस्तों ये मनाया गया था कब? 16 अगस्त को, 16 अगस्त 1946। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, सुभाष चंद्र बोस को देश नायक की उपाधि किसने दी थी? दोस्तों ये दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्य समिति द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कहाँ दोस्तों ये किया गया था? ये दोस्तों किया गया था वर्धा में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारत में स्वशासन स्थापित करने के उद्देश्य से ब्रिटेन द्वारा क्रिप्स मिशन की घोषणा कब की गई थी? तो मार्च 1942 में की गई थी। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, all India trade union Congress, तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है परीक्षा में। तो all India trade union Congress तो वर्ष 1920 में स्थापना होती है, कहाँ? बंबई, वर्तमान मुंबई। अगला प्रश्न है, क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना वर्ष 1934 में किसके द्वारा की गई थी? तो सोमेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा दोस्तों ये की गई थी। अगला प्रश्न है, फेबियन आंदोलन का प्रस्ताव किसने दिया था? दोस्तों ये दिया था एनी बेसेंट ने, एनी बेसेंट। फेबियन आंदोलन का प्रस्ताव एनी बेसेंट, एनी बेसेंट ने दोस्तों कांग्रेस की अध्यक्षता की थी कब? 1917 के अधिवेशन की। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में भारतीय सदस्य को नियुक्त करने का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया था? दोस्तों ये किया गया था मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बाल गंगाधर तिलक को अशांति का जनक किसने कहा था? दोस्तों ये प्रश्न भी कई बार आता है। वेलेंटाइन सिरोल ने दोस्तों कहा था बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, महाराष्ट्र के किस समाज सुधारक को लोकहितवादी की संज्ञा दी गई है? दोस्तों लोकहितवादी नाम से कौन जाने जाते हैं? तो गोपाल हरि देशमुख। गोपाल हरि देशमुख लोकहितवादी। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, वर्ष 1910 में इलाहाबाद में भारत स्त्री महामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सरला देवी चौधरानी ने। सदर, सरला देवी चौधरानी। अगला प्रश्न है, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी को किसके प्रयत्नों से सफलता मिली? दोस्तों ये मिली थी एनी बेसेंट। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी को किसके प्रयत्नों से सफलता मिली? तो एनी बेसेंट। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा कई बार ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है, यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो हेनरी विवियन डेरी डेरोजियो। तो ये आपको याद रखना है, हेनरी विवियन डेरोजियो। अगला प्रश्न है, वर्ष अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज अधिनियम को पारित करवाने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है, केशव चंद्र सेन ने निभाई थी, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, वर्ष अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों ये की गई थी देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, वर्ष अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है, कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है, भारत में सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप किसने लागू की थी? दोस्तों ये की थी लॉर्ड वेलेजली ने। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप दोस्तों किसने लागू की थी? लॉर्ड वेलेजली। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, छपेगा। अगला प्रश्न है, अल हिलाल एवं अल बिलाग, दोस्तों ये जो पत्रिकाएं हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने दोस्तों इन्हें प्रकाशित किया था। अगला प्रश्न है, वुड घोषणा पत्र के सुझाव पर कलकत्ता, बम्बई तथा मद्रास में किस वर्ष विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई थी? वर्ष अठारह सौ सत्तावन में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके प्रयासों से हुई? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, यह है डी के कर्वे। बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना दोस्तों किसके प्रयास से हुई? तो डी के कर्वे। अगला प्रश्न है, वर्ष 1817 में डेविड हेयर के सहयोग से कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई दोस्तों? ये की गई थी राजा राम मोहन राय। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है राजा राम मोहन राय दोस्तों, इनसे प्रश्न बनता ही बनता है। अगला प्रश्न है, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात बंगाल में कौन सा विद्रोह हुआ था? दोस्तों ये हुआ था नील विद्रोह, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, आदिवासी नेता को जगत पिता धरती आबा के नाम से किसे जाना जाता है? दोस्तों जाना जाता है बिरसा मुंडा को, बिरसा मुंडा। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है, पामस्टन थे। और उन्नीस सौ सैंतालीस के समय दोस्तों ब्रिटिश, ब्रिटिश पीएम कौन थे, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। भारत की आज़ादी के समय ब्रिटिश पीएम दोस्तों कौन थे, ये आप बताएगा कमेंट बॉक्स में। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश पीएम दोस्तों कौन थे, ये थे पामस्टन। अगला प्रश्न है, महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को किस ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की थी? दोस्तों ये की थी, कब की थी? एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को। महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की थी एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के पश्चात भारतीय सेना का पुनर्गठन के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? ये किया गया था पील आयोग का गठन। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, छपेगा। अगला प्रश्न है, तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को हुए चिलियावाला युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड गफ के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, महाराजा रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? दोस्तों ये थे सुकरचकिया, सुकरचकिया। अगला प्रश्न है, बीस जून सत्रह सौ छप्पन को, दोस्तों ये डेट आपको याद रखनी है, बीस जून सत्रह सौ छप्पन को प्रसिद्ध ब्लैक होल की घटना बंगाल के किस नवाब के शासनकाल में हुई थी? तो नवाब सिराजुद्दौला के काल में। तो 20 जून सत्रह सौ छप्पन को प्रसिद्ध ब्लैक होल की घटना दोस्तों ये हुई थी सिराजुद्दौला के शासनकाल में। अगला प्रश्न है, रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट किस संगठन से संबंधित है? दोस्तों ये है आईयूसीएन, आईयूसीएन। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? दोस्तों ये है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, और ये कहाँ है दोस्तों? ये लद्दाख में। तो प्रश्न इस तरह से भी बन सकता है कि हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? दोस्तों ये है लद्दाख में, जो कि दोस्तों भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान है। अगला प्रश्न है, जबरदस्त प्रश्न है, भारत ने जैव सुरक्षा उपसंधि, जैव सुरक्षा प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए थे? बहुत ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, तेईस जनवरी 2001 को। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत ने जैव सुरक्षा उपसंधि प्रोटोकॉल पर दोस्तों हस्ताक्षर कब किए थे? तो तेईस जनवरी 2001 को। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे गहराई पर स्थित बिंदु कौन सा है? दोस्तों यह है मैरियाना गर्त, चैलेंजर डी दोस्तों यह है प्रशांत महासागर में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, नील हरित शैवाल किस एक फसल का उत्पादन बढ़ाने के लिए जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? दोस्तों ये किया जाता है धान के, तो ये आपको याद रखना है।